नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं, यहाँ पर हो जाता है एनवायरनमेंट का जो है पार्ट नंबर रहने वाला है भाई फाइव, ठीक है। पार्ट नंबर कौन सा हो जाता है? पार्ट नंबर हो जाएगा फाइव। और जिस किसी ने पार्ट फोर तक हमारी वीडियो नहीं देखी है तो देख लेना, आप कहाँ जाके देख सकते हो या फिर प्लेलिस्ट में चले जाएगा, वहां पर आपको ऊपर मिल जाएगी, ठीक है। अगर नहीं मिलती है तो आप कहाँ जाएंगे, W W W paper hacker dot in हमारी साइट पर जाएंगे, तो वहां पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और भी आराम से वहां जाके आप देख सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और जिस किसी को इंग्लिश या फिर हिंदी किसी में भी नोट्स चाहिए तो उन्हें कहाँ मिलेगा, W W W paper hacker dot in पर हमारी साइट पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ नोट्स के लिए, ठीक है। पीडीएफ नोट्स कहाँ मिलेगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपके लिए प्रोवाइड कहा जा, किया जा रहा है, ठीक है। तो आप कहाँ डाउनलोड कर सकते हैं, paper hacker डॉट इन पर हमारी साइट है, वहां पर आप विजिट करिएगा और वहां जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट आज के क्वेश्चनों की ओर। तो आज का जो यूनिट नंबर हमारी सेकंड चल रही है, फोर और फाइव में हम क्या देखेंगे, यूनिट नंबर सेकंड देखने वाले हैं। तो आज का जो क्वेश्चन है वो स्टार्ट होगा फिफ्टी वन से, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है शुद्ध जल का प्रतिशत हो गया है ना सारा जरा, बिल्कुल। तो शुद्ध जल का प्रतिशत जो हमें भूमिगत जल के रूप में मिलता है वह कितना परसेंटेज होता है वह आपको बताना है, ठीक है। तो पहला दे रखा है तीन परसेंट, एक परसेंट, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट या फिर वन पॉइंट नाइनटी सेवन परसेंट। कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट होगा? रखा है शुद्ध जल का प्रतिशत जो हमें भूमिगत जल के रूप में मिलता है। ध्यान रखना भूमिगत जल की बात यहां पर हो रही है, ठीक है। भूमि के अंदर की बात नहीं हो रही, भूमिगत जल की बात हो रही है। यहां पर कितने प्रतिशत जो है जो शुद्ध मिलता है, एक परसेंट नहीं होगा, यहां पर एक परसेंट मत लगा देना, ठीक है। यहां पर एक परसेंट मत लगा देना, वो होता है वन पॉइंट नाइनटी सेवन परसेंट। तो right answer option number D होगा यहां पर, ठीक है। इसको याद कर लेना, इसको याद कर लेना, जो भूमिगत जल के रूप में मिलता है शुद्ध जल के रूप में, तो कौन सा होगा, वन पॉइंट नाइनटी सेवन परसेंट यहां पर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है सबसे स्वच्छ जलने वाला जीवाश्म ऊर्जा स्रोत है। सबसे स्वच्छ की बात कर रहा है यहां पर। तेल, तेल जलता है तो कार्बन होती है और कोयले में क्या होती है, कार्बन रिलीज होती है। यहां देखा है इनमें से कोई नहीं, या फिर प्राकृतिक गैस, तो प्राकृतिक गैस जो है वो सबसे स्वच्छ हो जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए यहां पर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत में सर्वाधिक ऊर्जा का प्रयोग करने वाला है, सॉरी भारत में सर्वाधिक ऊर्जा का प्रयोग करने वाला है, है ना, प्रयोग करने वाला है क्या, अच्छा प्रयोग करने वाला कौन है ये आपको यहां पर चूज करना है। पहले देखा है तुम्हारा कृषि क्षेत्र, व्यवसायिक क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र या फिर घरेलू क्षेत्र। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला देखिएगा, ठीक है। तो बात करते हैं यहां पर भारत में सर्वाधिक ऊर्जा का उपयोग करने वाला जो है वो कौन हो जाता है, वो होता है अपना औद्योगिक क्षेत्र। कौन सा होगा, औद्योगिक क्षेत्र, क्षेत्र है ना, जो बाहरी मशीनें वगैरह फैक्ट्री वगैरह चलाई जा रही है, इनमें क्या होता है, ऊर्जा का ज्यादा उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सागरों और महासागरों में तैरते पादप कहे जाते हैं? जो तैरते पादप होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ये आपको यहां पर बताना है। पहला दे रखा है अपना प्लैंकटन, फिर कृमि, मछली या फिर मक्खी। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, देखिएगा। तो सागरों एवं महासागरों में तैरते पादप कहे जाते हैं, क्या कहे जाते हैं? ये कहे जाते हैं प्लैंकटन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जीव जंतुओं और पर्यावरण की अंतर्क्रियाओं के अध्ययन को कहते हैं। जो अंतर्क्रियाओं का अध्ययन जो होता है उन्हें क्या कहा जाता है? पारिस्थितिक तंत्र, फाइटोजियोग्राफी, या फिर अपना हो जाता है पारिस्थितिकी, या फिर मेटेरोलॉजी। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं जीव जंतुओं और पर्यावरण के अंतक्रियाओं के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं पारिस्थितिकी। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी रहने वाला है अपना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अधिकतर पौधों के लिए सर्वोत्तम मृदा है। अधिकतर पौधों के लिए सर्वोत्तम मृदा कौन सी है जिसमें पौधे ज्यादा ग्रोथ करते हैं? पहले रखा है दोमट, चीका या चीका दोमट, या फिर हो जाता है बलुई। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? आपको पता है सर्वोत्तम मृदा जो होती है पौधों के लिए उपयुक्त वो होती है दोमट मिट्टी। तो राइट आंसर क्या होगा? दोमट रहने वाला है। आगे देखिएगा, पृथ्वी का सबसे बड़ा पारितंत्र क्या होता है? पृथ्वी का सबसे बड़ा पारितंत्र क्या होता है? महान झील, समुद्र, कृषि क्षेत्र या फिर वन। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो पृथ्वी का सबसे बड़ा जो पारितंत्र होता है वो कौन होता है? समुद्र होता है, है ना। सबसे जीव कहां होते हैं? वो होते हैं मतलब समुद्र में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में सर्वाधिक वन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक वन जो होते हैं वो किस क्षेत्र में पाए जाते हैं ये आपसे पूछ रखा है। तो पहला दे रखा है हिमालय प्रदेश, प्रायद्वीपीय एवं पठारी क्षेत्र, डेल्टा प्रदेश या फिर पश्चिमी घाट। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो बात करते हैं भारत में सर्वाधिक वन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो वह पाए जाते हैं पश्चिमी घाट में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी रहने वाला है, ठीक है, इसको याद करना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रखा है तुम्हारा भाखड़ा बांध द्वारा जल एकत्र होता है, किस नदी का होता है? ये आपको यहां पर पूछ रखा है कि भाखड़ा बांध द्वारा कि जल एकत्र होता है किस नदी का होता है। भाखड़ा नांगल बांध है कहां पर? ये भारत का सबसे ऊंचा बांध हो जाता है, ठीक है, जो कहां पर है? ये अपना हो जाता है पंजाब में। कहां पर है भाई? ये अपने पंजाब में हो जाता है, ठीक है, सबसे ऊंचा है। बात करते हैं भाखड़ा नांगल बांध जलप्रपात हो मतलब एकत्र होता है, जल एकत्र किस नदी का करता है? वह आपसे पूछ रखा है। पहले रखा है घाघरा नदी का, भागीरथी नदी का, सतलज नदी का या फिर कोसी नदी का। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? तो भाखड़ा नांगल जो बांध है वो किस आ, किस नदी का जल एकत्र करता है? तो वो हो जाएगा सतलज नदी का जल एकत्र करता है। तो right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है फूलों की घाटी स्थित है। फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? सिक्किम में, उत्तराखंड में, केरल में या फिर जम्मू कश्मीर में? तो फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? ये अपनी हो जाती है कहाँ पर? यूके में, मतलब उत्तराखंड में यहाँ पर स्थित हो जाती है, ठीक है। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है सागर में मछलियां निम्नलिखित में से किस पदार्थ पर जीवित रहती हैं? जो सागर हैं उनमें जो मछलियां होती हैं वो निम्नलिखित में से किस पदार्थ पर जीवित रहती हैं, ये आपको बताना है। पहले रखा है मांस, प्लैंकटन, मूंगा या फिर लवण। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो जो मछलियां होती हैं वो किस पदार्थ पर जीवित रहती हैं? लवण पर बिल्कुल नहीं, ना ही मूंगा पर और ना ही मांस पर। तो वो किस पर रहती हैं? प्लैंकटन पर निर्भर रहती हैं। Right answer option number B हो जाएगा, जो समुद्र पर तैरते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं। सर्वाधिक कोयला भंडार कहां पाए जाते हैं ये आपको यहां पर बताना है। छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में या फिर उड़ीसा में। तो कहां पाए जाएंगे सर्वाधिक कोयला भंडार? तो बात करते हैं ये पाए जाते हैं महाराष्ट्र में। कहां पर? महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। तो बात करते हैं कोयला भंडार है कहां कहां। एक तो हो जाते हैं पश्चिम बंगाल में अपने, ठीक है, एक हो जाता है पश्चिम बंगाल में, और कहां हो जाते हैं? झारखंड में, है ना। और कहां हो जाएंगे भाई? और हो जाएंगे अपने झारखंड में। दो जगह कौन है कोयला भंडार उपस्थित हैं। जैसे कि बात करते हैं झारखंड में, झारखंड में एक जगह है झरिया। क्या है? झरिया, ठीक है, जो कहां पड़ता है? धनबाद में। कहां पड़ता है भाई? ये पड़ता है धनबाद में। पूछ सकता है कि झरिया कोयला जो खदान है वो कहां पर है? धनबाद में हो जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट है, झा से झारखंड, झा से झरिया, ठीक है, याद रहेगा झरिया धनबाद। और बांग्लादेश की बात करते हैं, सॉरी पश्चिम बंगाल की बात करते हैं, यहां पर है एक रानीगंज। क्या है? रानीगंज। पूछ सकता है कि पश्चिम बंगाल में जो कोयला खदान है, ठीक है, कोयला भंडार है, वो कहां पर है? तो रानीगंज में स्थित है, ठीक है। और झारखंड में झरिया में, ठीक है। दो हमारे राज्य हो जाते हैं, तो दोनों के दोनों हमने यहां पर देख लिए। सबसे ज्यादा की बात करते हैं सर्वाधिक है झारखंड में, उसके अंदर, उसके बाद है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां देखा है मैग्नेटाइट खनिज है। जो मैग्नेटाइट खनिज है वो है क्या? लोहा का है, तांबा का है, एल्यूमिनियम का है या फिर मैग्नीशियम का है? तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो जो मैग्नेटाइट खनिज है वो किसका है? ये हो जाता है अपने लोहा का, ठीक है। तो right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन से पारितंत्र के संघटक हैं? तो पारितंत्र के संघटक कौन है ये आपको यहां पर चूज करना है। पहले रखा है जल एवं वायु, जैविक और अजैविक, मानव एवं समाज, वर्षा एवं आर्द्रता। तो पारितंत्र के घटक कौन हो जाते हैं वह आपको यहां पर चूज करना है। तो कौन सा हो जाएगा बिल्कुल राइट? बिल्कुल, तो राइट आंसर हो जाएगा जैविक और अजैविक। पारितंत्र घटक कौन से होते हैं? जैविक और अजैविक घटक होते हैं, जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और कार्बन, हाइड्रोजन और कार्बन हाइड्रो सॉरी।
कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, है ना, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन जो होते हैं उन्हें जैविक, और बाकी कौन हो जाएंगे? अजैविक। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है जलीय पारितंत्र का अर्थ है। जलीय पारितंत्र का अर्थ कौन सा है ये आपको बताना है। नदी पारितंत्र, वायु पारितंत्र, कृषि पारितंत्र या फिर वन पारितंत्र। तो जलीय पारितंत्र का अर्थ क्या है? तो यहां पर एक ही दिख रहा है आपके लिए, नदी पारितंत्र हो जाएगा। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? नदी पारितंत्र हो जाएगा। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है कौन सा द्रव सोना है? कौन सा द्रव सोना है? जल, मरकरी, पेट्रोलियम या फिर दूध। तो कौन सा द्रव है जो सोना है, जैसे सोना कहा जाता है, तो वह कौन सा हो जाएगा? जल हो जाएगा, मरकरी, दूध या फिर पेट्रोलियम। तो पेट्रोलियम को द्रव सोना कहा जाता है। Right answer option number C हो जाएगा यहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वातावरण में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी है? तो वायुमंडल में आपको बताना है नाइट्रोजन की परसेंटेज मात्रा कितनी है। तो सभी को देख लेते हैं, वायु वातावरण में नाइट्रोजन कितनी होती है? नाइट्रोजन होती है अठहत्तर परसेंट। ऑक्सीजन कितनी होती है? ऑक्सीजन होती है इक्कीस परसेंट। सीओटी कितनी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड होती है जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट। और यही बात कर ले भूमि में, है ना, भूमि में ऑक्सीजन पूछ सकता है एग्जाम में, बहुत पूछता है कि भूमि में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, भूपर्पटी में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, तो वो होती है छियालीस पॉइंट साठ परसेंट। तो इतने में से ही आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, तो ये चारों के चारों आपको याद होने चाहिए। तो यहां देखा है वातावरण में नाइट्रोजन का परसेंट कितना होता है, तो वो होता है अठहत्तर percent. Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मृदा प्रोफाइल की कौन सी परत में अधिक कार्बनिक पदार्थ होता है? मृदा प्रोफाइल की कौन सी परत में अधिक कार्बनिक पदार्थ होता है? कौन सी परत है उसमें अधिक कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है? भाई आपको यहां पर बताना है, बताइएगा। बिल्कुल, तो परत कौन सी हो जाती है? वो हो जाती है अपनी ओ परत, ध्यान रखना है, ठीक है। ये कौन सी पदार्थ है? ओ परत हो जाती है, इसमें अधिक कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपको याद करना पड़ेगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बायोगैस संबंधित है। बायोगैस संबंधित है किससे है? सौर ऊर्जा से, पवन ऊर्जा से, ताप ऊर्जा से या फिर जैव ऊर्जा से। तो यहां राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? जो बायोगैस है वो किससे संबंधित है, है ना, तो किससे हो जाएगी भाई? पवन, ताप, जैव ऊर्जा से। किस होगी? जैव ऊर्जा से संबंधित हो जाएगी बायोगैस, ठीक है। Right answer option number D हो जाएगा, जो गोबर गैस से बनाई जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से बायोगैस। आगे देखते हैं, वर्षा का मुख्य कारण है, ठीक है, वर्षा का मुख्य कारण क्या है आपको बताना है। पहले रखा है पर्वतारोही प्रभाव या फिर संवहनीय प्रभाव, फिर रखा है अपना चक्रवर्ती प्रभाव या फिर ये सभी। तो वर्षा का मुख्य कारण क्या होता है? पर्वतारोही प्रभाव भी होता है बिल्कुल, और संवहनी प्रभाव भी होता है, और चक्रवात वगैरह आते हैं तब भी वर्षा होती है। तो राइट आंसर क्या होगा? ये सभी रहने वाले हैं, है ना। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश ऊर्जा के भोजन ऊर्जा में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है। प्रकाश ऊर्जा को होगा यहां पर, ठीक है, प्रकाश ऊर्जा को भोजन ऊर्जा में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? विकिरण, प्रसरण या फिर हो जाएगा तुम्हारा छितराना या प्रकाश संश्लेषण, क्या कहलाएगी? प्रकाश ऊर्जा को भोजन ऊर्जा में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। Right answer option number D हो जाएगा। जब ये बात हुई है तो भाई हम क्रिया फिर दो बार आते हैं, ठीक है। तो क्या होता है प्रकाश संश्लेषण में क्या लेते हैं दिन के समय पौधे? CO2 है ना, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, बिल्कुल सिक्स सी ओ टू होगा, ठीक है, six C O two carbon dioxide लेते हैं, प्लस और क्या लेते हैं, जल लेते हैं, है ना, बारह एच टू ओ, और किसकी उपस्थिति में? प्रकाश, है ना, प्रकाश की उपस्थिति में प्लस पौधे क्या हैं, पर्णहरिम होगा, ठीक है, पौधों में क्या होता है, पर्णहरिम होता है, तो पर्णहरिम होगा। इनकी यहां पर प्रकाश और पर्णहरिम की उपस्थिति में क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं अपना से, आ, क्या बनाएंगे, ग्लूकोज बनाएंगे, है ना, ग्लूकोज सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ग्लूकोज बनाते हैं, प्लस क्या करते हैं, सिक्स ओ टू ऑक्सीजन क्या करते हैं, रिलीज करते हैं, और plus six H two O और जल भी रिलीज करते हैं। तो इस प्रकार से हमारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कौन सी हो जाती है, यह हो जाती है, ठीक है। तो ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या पता ये भी आपको देख ले और एक, एक ऑप्शन ना दे, वहां से हटा दे और पूछे कि यहां पर क्या भरा जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद होनी चाहिए। तो प्रकाश ऊर्जा को भोजन ऊर्जा में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वयं का भोजन पैदा करने वाले जैविकों को कहते हैं, जो स्वयं का भोजन पैदा करते हैं, ठीक है, उन्हें क्या कहते हैं भाई आपको बताना है। क्या कहते हैं उन्हें? स्वपोषी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? स्वपोषी कहते हैं, मतलब ऑटोट्रॉप्स। ठीक, कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा राइट आंसर ऑटोट्रॉप्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है, स्वपोषी। आगे बढ़िएगा, याद रखा है एलपीजी है, एलपीजी क्या है? Liquid protein gas, large production gas, या फिर लिक्विड पेट्रोलियम गैस, या फिर लोक पेट्रोलियम गैस। यहां राइट आंसर क्या होगा? एलपीजी। एलपीजी की फुल फॉर्म पूछ रखी है, कौन सी होगी? Liquid petroleum gas. Right answer option number C हो जाएगा अपना यहां पर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर पूछ रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जीवों एवं पर्यावरण के अध्ययन अन्योन्य क्रिया के अध्ययन को कहते हैं। जीवों एवं पर्यावरण के मध्य अन्योन्य क्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है, यहां पर आपको बताना है। तो कौन सा बिल्कुल राइट होगा बताइएगा भाई। अभी तो क्या कहेंगे इसे बताइएगा। तो कह रहा है जीवों और पर्यावरण के मध्य अन्योन्य क्रिया के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहेंगे? पारिस्थितिकी तंत्र या फिर फाइटोलॉजी, फाइटोजियोग्राफी या फिर पारिस्थितिकी। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? पारिस्थितिकी कहेंगे। ये तो हम पढ़ ही रहे हैं ना, सबसे पहले यही हमने देखा था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है यह माइका का सर्वाधिक उत्पादक है। यह जो माइका है उसका सर्वाधिक उत्पादक होता है किसमें? झारखंड, बिहार, मध्य प्रदेश या फिर उड़ीसा में। कहां होता है ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट होगा?
तो यह माइका का सर्वाधिक उत्पादक कहां होता है? यह होता है अपने झारखंड में, ठीक है। Right answer option number A रहने वाला है, ठीक है, याद कर लेना इसके लिए माइका झारखंड, ठीक है, कोई बात नहीं। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है सर्प है, सर्प क्या है? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटनकर्ता या फिर मांस भक्षी। सर्प क्या होता है? सर्प क्या खाता है? मांस खाता है ना, तो ये क्या हो जाएगा? मांस भक्षी हो जाएगा। Right answer option number D रहने वाला है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखा है वायु में यह सर्वाधिक मात्रा में है। वायु में यह सर्वाधिक मात्रा में, कौन सर्वाधिक मात्रा में ये बताना है। पहले रखा है ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर ऑर्गन। तो यहां पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सी होती है? ऑक्सीजन कितनी है? 21 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है? 0.04 परसेंट, नाइट्रोजन कितनी है? अठहत्तर परसेंट। तो सबसे अधिक मात्रा में कौन है? Nitrogen. Right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है भारत में कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है। भारत में कोयले का सर्वाधिक उपयोग कहां होता है? घरों में, वाटर प्लांट में या फिर ईंट भट्टों में, उपयुक्त तीनों में बराबर। तो यहां राइट आंसर क्या होगा? भारत में कोयले का सर्वाधिक उपयोग होता है, कहां होता है भाई? पावर प्लांटों में होता है। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है? सबसे स्थायी की बात कर रहा है, एक जगह स्थित। निम्नलिखित में से सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? समुद्र, तालाब, मरुस्थल या फिर वन। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? सर्व आ, सबसे स्थायी की बात कर रहा है। समुद्र की बात करते हैं, पारितंत्र स्थायी नहीं है क्योंकि वहां पर नदियां गिरती हैं, मछलियां चली जाती हैं इधर के लिए, तो ये स्थायी नहीं है। ना ही मरुस्थल है, ये उड़ भी उड़ भी सकता है। मरुस्थल क्या होता है? रेत, वहां पर हवाएं चलती हैं और रेत उड़कर एक जगह से दूसरी जगह चली जाता है। ना ही तालाब होगा, है ना। तो कह रहा है इस सबसे स्थायी कौन होगा? वन होगा। Right answer option number D रहने वाला है यहां पर। आगे बढ़िएगा, यहां देखा है निम्नलिखित में से कौन गैर गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत है? गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है यह आपको यहां पर बताना है। पहला रखा है कोयला, पेट्रोलियम, शक्ति संयंत्र या फिर सूर्य विकिरण। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत, तो कौन सा हो जाएगा भाई? सूर्य विकिरण हो जाएगा। बिल्कुल easy, right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां रखा है निम्नलिखित किस पारिस्थितिक तंत्र में सबसे अधिक जैव भार होता है? सबसे अधिक जैव भार किसमें होता है यह बताना है आपके लिए, ठीक है। तालाब में, घास मैदान में, झील में या फिर वन में। तो सबसे अधिक जैव भार किसमें होता है ये अपने हम देखने को मिलता है वन में। Right answer option number D रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत में वर्षा कम होने का प्रमुख कारण क्या है?
नियंत्रित बाढ़, मृदा पृष्ठ बाष्पन, वन विनाश या फिर भूस्खलन। तो भारत में वर्षा कम होने का प्रमुख कारण क्या है? वह हो जाता है वन विनाश। Right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां रखा है खाग कड़ी में शाकाहारी होते हैं। खाग कड़ी में शाकाहारी कौन होते हैं? अपघटक, द्वितीयक उपभोक्ता, प्राथमिक उत्पादक या फिर प्राथमिक उपभोक्ता। उपभोक्ता मतलब खाने वाले हो जाते हैं भोक्ता, ठीक है, और उत्पादक क्या होते हैं? पौधे हो जाते हैं। तो यहां देखा है खाग कड़ी में शाकाहारी कौन होंगे? शाकाहारी कौन होंगे? ये द्वितीय क्या होने चाहिए थे, ठीक है, यहां पर द्वितीय उपभोक्ता शाकाहारी होंगे, है ना? नहीं नहीं, द्वितीयक प्राथमिक उपभोक्ता होंगे ना, द्वितीय कैसे हो जाएंगे? नहीं, देखो उत्पादक को खाते कौन है? प्राथमिक उपभोक्ता, है ना, तो शाकाहारी कौन हुए? प्राथमिक उपभोक्ता हुए, ठीक है। तो right answer option number D होने वाला है यहां पर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है जैविक जै, जैविक समा समाव्यवस्था, ठीक है, जैविक साम्यावस्था किसके बीच होती है? जो जैविक साम्यावस्था होती है वह किसके बीच होती है? यहां पर आपको बताना है। उत्पादक, अपघटक, उत्पादक, अपघटक और उत्पादक, उत्पादक और उपभोक्ता, उत्पादक, उपभोक्ता और उपघटक। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं, यहां देखा है जैविक साम्यावस्था किसके बीच होती है, तो वह किसके बीच होगी जैविक साम्यावस्था? तो आपको पता है किसमें होगी, उत्पादक में, उपभोक्ता में और अपघटक में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी रहने वाला है यहां पर। नेक्स्ट देखिएगा, सागरीय जल के लवण में सबसे बड़ा घटक है। जो सागरीय जल होता है उसके लवण में सबसे बड़ा घटक कौन सा है? आपको बताना है। Calcium, calcium sulphate, magnesium sulphate, magnesium chloride, sodium chloride. तो सागरीय जल में लवण में सबसे बड़ा घटक कौन सा है? तो आपको पता है सागर में खारापन किसके कारण होता है? वह होता है सोडियम क्लोराइड के कारण। तो right answer option number D है, यही सबसे बड़ा घटक हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन अक्षय ऊर्जा, अक्षय जो क्षय ना हो, अक्षय ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। अक्षय ऊर्जा का उदाहरण कौन सा नहीं है वह आपको यहां पर चूज करना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो अक्षय ऊर्जा का कौन सा स्रोत नहीं है, है ना, वही देखना है आपके लिए। तो कौन सा हो जाएगा अक्षय ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। तो पहले देखा है भूतापीय, परमाणु, फिर जल विद्युत और सूर्य। तो अक्षय ऊर्जा का स्रोत कौन सा नहीं है आपको देखना है। जो अक्षय, जो क्षय ना हो, है ना, वो तो हो गई अक्षय। और यहां देखा है जो क्षय हो जाए वो कौन सा हो जाएगी? भूतापीय नहीं होगी, ना ही अपनी जल विद्युत होगी और ना ही होगी सूर्य। तो वो कौन सी हो जाएगी? परमाणु हो जाएगी। Right answer option number B हो जाएगा, जो क्षय हो जाए, है ना। परमाणु क्या होगी, एक, एक, एक दिन क्या होता है, मतलब एक समय होगा वह खत्म हो जाएगी। तो right answer option number B हो जाएगा, बिल्कुल राइट, ठीक है, परमाणु। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है प्राथमिक उपभोक्ता का उदाहरण है। प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं? जो उत्पादकों को खाते हैं। हिरन, उल्लू, बाघ या फिर शेर। शेर मांस खाता है, ये कैसा हो जाएगा? द्वितीय, और बाघ भी हो जाएगा और उल्लू भी हो जाएगा, है ना। मगर हिरण क्या हो जाएगा? प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएगा। Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सूर्य में ऊर्जा कहां से आती है? सूर्य जो है उसमें ऊर्जा कहां से आती है? नाभिकीय संलयन से, परमाणु विखंडन से और परमाणु विस्फोट से, या फिर ये सभी। तो जो सूर्य में ऊर्जा आती है वो कहां से आती है? नाभिकीय संलयन से आती है। Right answer option number A रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन दे रखा है, यह एक पारस्परिक ईंधन नहीं है। तो कौन सा पारम सॉरी पारंपरिक ईंधन नहीं है वह आपको बताना है, ठीक है। यह एक पारंपरिक ईंधन नहीं है। पहले रखा है लकड़ी, एलपीजी, उपला या फिर कोयला। तो कौन सा पारंपरिक ईंधन नहीं है वह आपको यहां पर चूज करना है। पारंपरिक, पारंपरिक की बात कर रहा है, पारंपरिक ईंधन नहीं है, परंपराओं चला रहा है ये होगा, ठीक है, मतलब पुराने जमाने से चला रहा वही होगा ना, ये पारंपरिक और तो कुछ हो नहीं सकता। आ, चलो ठीक है, देखते हैं फिर, ठीक है। इसमें अलग चूज करते हैं पहले, उसके बाद देखते हैं। बात करते हैं, लकड़ी है, कोयला है और उपला है, ये कैसे हैं? पारंपरिक ईंधन हो जाते हैं। ये, ये तीनों के तीनों कैसे सेम लग रहे हैं, मगर एलपीजी क्या है? बिल्कुल अलग है, ठीक है, ये पारंपरिक ईंधन नहीं है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो इसके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पत्तियों में क्लोरोफिल की कमी या अवकरण कहलाता है। पत्तियों में क्लोरोफिल की कमी या अवकरण क्या कहलाता है? ये रोग होगा, ठीक है। ये रोग कौन सा होता है पौधों में, ये आपको बताना, जो क्लोरोफिल की कमी हो जाती है पौधों में, तो कौन सा रोग होता है वो आपको देखना है। नेक्रोसिस, क्लोरोसिस या फिर एपिनोस्टी या फिर होता है तुम्हारा लाइकेन। तो यहाँ पर लाइकेन तो पौधे का नाम हो जाता है, तो होगा नहीं, ठीक है। तो बात करते हैं पत्तियों पत्तियों में क्लोरोफिल की कमी के क्या कहलाता है, क्लोरोफिल की कमी होती है वो क्या कहलाती है, तो वो जाती है क्लोरोसिस, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यह एक शाकाहारी जानवर नहीं है। यह जो एक है वो शाकाहारी जानवर नहीं है। कौन सा नहीं है? हिरन, जेबरा, मेढक या फिर भेड़। भेड़ शाकाहारी है, जेबरा भी शाकाहारी और हिरन भी शाकाहारी होता है, मगर मेढक क्या है? मांसाहारी है। तो right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भूवैज्ञानिकों के अनुसार ज्वालामुखी ज्वालामुखी से भारी SO2 sulphur dioxide gas इनमें से किसके लिए जिम्मेदार है? तो जो SO2, SO2 और NO2, sulphur dioxide, nitrogen और नाइट्रस ऑक्साइड जो होते हैं वो क्या होते हैं, जो ओजोन परत होती है उसको छिड़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखा है भूवैज्ञानिकों के अनुसार ज्वालामुखी में ज्वालामुखी से ज्वालामुखी से जारी जो SO2 होती है, सल्फर डाइऑक्साइड होती है, वो गैस गैस इनमें से किसके लिए जिम्मेदार है? पहले देखा है ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन परत रिक्तीकरण या फिर जैव विविधता जैव विविधता कमी, या देखा है अपना वैश्विक शीतलता। तो यहाँ पर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो यहाँ जो SO2 होती है, SO2 और NO2 ये दोनों क्या होती हैं, ओजोन परत रिक्तीकरण में सहायक होती हैं, मतलब जिम्मेदार होती हैं। तो right answer option number B हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट दे रखा है अपना, यह यहाँ पर होगा पुनर्निवि, पुनर्निवी, सॉरी पुनर्निवी, पुनर्नवीनीकृत, ठीक है, पुनर्नवीकृत, पुनर्, अरे कोई बात नहीं, ठीक है, पुनर्नवीनीकृत, पुनर्नवीनीकृत, ठीक है, ऊर्जा का स्रोत नहीं है। तो भाई आपको चूज करना है कौन सा हो जाएगा, ठीक है, जल्दी में पढ़ने दिक्कत हो रही है, कोई बात नहीं। पुनर्नवीनीकृत, ठीक है, बात करते हैं लकड़ी, बायोगैस या फिर कोयला या फिर रखा है ये सभी। तो पुनर्नवीकृत ऊर्जा का स्रोत नहीं है, तो कौन सा नहीं है वह आपको यहां पर चूज करना है। तो लकड़ी भी हो जाता है, बायोगैस भी हो जाएगा, कोयला, तो यहां पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यह सभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, भारत की ऊर्जा आवश्यकता में जीवाश्मी ईंधन के बाद जीवाश्मी ईंधन के बाद योगदान करने वाला दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है, वो आपको यहां पर चूज करना है। तो भारत की ऊर्जा आवश्यकता में, भारत की ऊर्जा आवश्यकता में जीवाश्म ईंधन के बाद योगदान करने वाला दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा होगा, वह आपको बताना है। सौर ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, जल ऊर्जा या फिर पवन ऊर्जा। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहां पर देखना। अरे भाई हो गए।